हे गाइस, तो स्वागत है आपका Captain B2 के चैनल में, जहां आज हम बात करने वाले हैं कि WandaVision के End Credit Scene के बारे में, जहां आज मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा कि कैसे वांडा को अपने बच्चों के आवाज़ सुनाई दे रहे थे जबकि वो हेक्स के साथ खत्म हो गए थे। प्लस कई लोगों को ये कंफ्यूजन था कि जब भी कोई बॉडी को एस्ट्रल फॉर्म छोड़ती है तो वो बॉडी वहीं पर उसी पोजीशन में रह जाती है, जैसे कि काइसिलियस का ये गुंडा यहाँ पर रह जाता है। एंड इस डॉक्टर स्ट्रेंज वाले सीन के अंदर हम देखते हैं कि डॉक्टर स्ट्रेंज की बॉडी सोई हुई है, तभी उनका एस्ट्रल फॉर्म बाहर आकर बुक पढ़ रहा होता है, जबकि वांडा की बॉडी मूव भी कर रही होती है और उसका एस्ट्रल फॉर्म यहाँ पर डार्क होल्ड पड़ रहा होता है। सारे डाउट आपके इस वीडियो में क्लियर कर दिए जाएंगे। तो शुरुआत करते हैं कि वांडा एस्ट्रल फॉर्म में है या नहीं। अगर है तो उसकी बॉडी कैसे मूव कर रही थी, जबकि डॉक्टर स्ट्रेंज मूवी में हमने देखा था कि जब वो एस्ट्रल फॉर्म में रहते हैं तो उनकी बॉडी सो रही थी। तो गाइस, जहां तक हमारी टीम ने निष्कर्ष निकाला है कि ये उनका एस्ट्रल फॉर्म ही है, जैसा मैंने आप लोगों को एपिसोड 9 के हिंदी एक्सप्लेनेशन वाले वीडियो में कहा था। सो इस सीन में चल यूं रहा होगा कि वो अपने बॉडी को मैजिक से मूव करा रही होगी, ठीक वैसे ही जैसे वो वेस्ट व्यू के अंदर बहुत सारे लोगों को उनके डेजिग्नेटेड रोल सौंप कर अपनी लाइफ में मस्ती से जी रही थी। जैसा कि अगाथा ने कहा भी था कि मैजिक ऑन ऑटो पायलट कर रही है वो वेस्ट व्यू के अंदर, तो यहाँ तो वो सिर्फ बॉडी मूव करा रही है, जो कि उतनी भी बड़ी बात नहीं लगती। अब क्लियर करते हैं कि वो बिली एंड टॉमी के वॉइस को कैसे सुन रही होती है। तो इसका सिंपल सा आंसर ये है कि बिली एंड टॉमी की बॉडी डिस्ट्रॉय हुई थी, ना कि उनके सोल्स, मतलब कि उनके एस्ट्रल फॉर्म, एंड इसीलिए वो उनकी वॉइस सुन पाती है क्योंकि वो भी उस वक्त एस्ट्रल फॉर्म में थी। और इसीलिए हमारी टीम ने ये कंक्लूड किया कि वो इस सीन के अंदर अपने एस्ट्रल फॉर्म में थी। लोगों को याद होगा कि डॉक्टर स्ट्रेंज मूवी के अंदर जब वो एस्ट्रल फॉर्म में थे यहाँ पर, तो उन्हें यहाँ पर उसको ब्रेक करके आना पड़ा था ताकि वो क्रिस्टीन पार्मर को यहाँ पे गाइड कर सकें कि किस तरह क्या करना है। लेकिन जब यहाँ पे काइसिलियस का आदमी आता है तो वो वापस एस्ट्रल डायमेंशन में चले जाते हैं और वहां पे लड़ने लगते हैं। और इस चीज की थोड़ी सी भी भनक वहां पर क्रिस्टीन को नहीं हो रही होती है। भले ही उन लोगों के फाइट की वजह से वहां पे कुछ चीजें हिलती हैं, लेकिन उसे जरा भी अंदाजा नहीं होता है कि एस्ट्रल फॉर्म में वो वहां पे लड़ रहे होते हैं। के अलावा अगर आप लोगों ने यहाँ पर ध्यान दिया था तो बिली को पहले ही आभास हो जाता है कि वांडा के साथ कुछ बुरा होने वाला है, तो वो लोग उसकी ओर भागते हैं। तो मे बी वो जानता था कि उसकी मॉम उसको फ्यूचर में वापस से अर्थली डायमेंशन में ले आएगी, इसीलिए वो मस्ती में वहां पर सोता है। वरना जस्ट इमेजिन उसको मालूम है कि वो सोने के बाद मरने वाला है, साथ ही उसका भाई भी, बट फिर भी वो यहाँ पर चुपचाप रहता है और एक माइल दे रहा होता है, जो कि बहुत ही हार्ट ब्रेकिंग सीन होता। कॉमिक्स की बात करें तो बिली एंड टॉमी के सोल्स जब उसके बॉडी से निकल के चले जाते हैं तो वो ना ही हेल में जाते हैं ना ही हेवन में जाते हैं, बल्कि दो अलग अलग परिवार में जाके घुस जाते हैं और उनका वहां पे पुनर्जन्म होता है। अब ये देखना दिलचस्प होगा कि मूवी के अंदर वो लोग उन्हें कैसे वापस लाते हैं। अब इसको ओवर एग्जैगरेशन बोलिए या ओवर थिंकिंग, बट जो लास्ट वर्ड वांडा सुनती है WandaVision के अंदर वो रहते हैं प्लीज मॉम। और अगर आप सिर्फ मॉम वर्ड को उठा ले तो डॉक्टर स्ट्रेंज 2 के टाइटल की ओर नजर डाले तो वहां पर वो है मल्टीवर्स ऑफ मैडनेस। अगर उनके आप इनिशियल वर्ड को जोड़ दें तो वो भी मॉम बनाता है। वैसे भी डॉक्टर स्ट्रेंज 2 के डायरेक्टर ने कहा था कि इवन इफ आप WandaVision नहीं देखे हैं तो भी आप डॉक्टर स्ट्रेंज 2 को एंजॉय और समझ पाइएगा, जो कि बहुत ही बड़ी बात है। तो I think Doctor Strange 2 में वांडा का क्वेस्ट होगा अपने बच्चों को वापस लाना, जबकि डॉक्टर स्ट्रेंज का मकसद होगा वांडा को रोकना ताकि वो डार्क होल्ड से कुछ भी झोल ना कर दे। ऑफ कोर्स बच्चे तो वापस आने चाहिए, एज यंग एवेंजर्स भी तो लाना है, तो डॉक्टर स्ट्रेंज कुछ बीच का रास्ता जरूर निकालेंगे जिससे वांडा भी खुश, हम फैंस भी खुश और नोटों की गद्दी से तो मार्वल वाले ऐसे भी खुश हो जाएंगे। अब एक चीज थोड़ी सोचने वाली हो सकती है कि वांडा मैजिक में कितनी जल्दी मास्टरी कर ली या फिर डार्क होल्ड पढ़ते पढ़ते उसका कितना समय बीत चुका है। As Spiderman far from home के इवेंट्स ब्लिप के कुछ महीने के बाद की थी जिसमें डॉक्टर स्ट्रेंज एब्सेंट थे, तो क्या वो वांडा से डील कर रहे थे या फिर वो किसी और को निपटा रहे थे, या फिर डॉक्टर स्ट्रेंज 2 के event Spiderman no way home के बाद होंगे। अगर ऐसा हुआ तो वांडा डार्क होल्ड को घोर के पी चुकी होगी तब तक। इसके अलावा ऐसे फैंस थ्योराइज भी कर रहे थे कि पीछे जो माउंटेन्स है और ये जो जगह है ये माउंट वंडागोर हो सकता है, जहां पे सीथॉन को कैद करके रखा गया था कॉमिक्स के अंदर, या फिर ये सुकोविया का कोई जगह हो सकता है। वैसे आपने ये नोटिस किया था या नहीं कि वांडा का जो स्कारलेट विच वाला कॉस्ट्यूम रहता है वहां पे आप यहाँ पे डिट्टो माइंडस्टोन टाइप का शेप देख सकते हैं, जो कि मेरे ख्याल से विजन के लविंग मेमोरी के याद में रखा गया हो। वैसे डार्क होल्ड पढ़ने वाले का अंजाम आज तक तो कभी अच्छा मैंने सुना नहीं है, बट लेट्स सी वांडा के साथ क्या होता है। तो गाइज आज के इस वीडियो के लिए इतना ही। कैसा लगा आपको मेरा आज का ये वीडियो और आपको इस वीडियो से कुछ भी नई बात पता चली हो तो मुझे कमेंट सेक्शन के जरिए जरूर बताएं, उससे हमें अच्छी खासी मोटिवेशन मिलती है। प्लस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, और अगर आप पुराने हैं तो प्लीज चेक कि आपने बेल आइकन दबाया है या नहीं। अगर आपने दबा दिया है तो वेल एंड गुड, और अगर आपने नहीं दबाया है तो उसे दबा दे ताकि जब भी मैं कोई वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन आपको जाए। इसके अलावा हमारे चैनल का एक छोटा सा मोटो है, लोगों की मदद करें, अपना ख्याल रखें एंड कीप मूविंग फॉरवर्ड का रट लगाकर आगे बढ़ते रहें। Thank you for watching this video, stay tuned.